तो आप देखते हैं anticipatory beach of contract तो अगर मैं anticipatory beach of contract की बात करूँ तो अभी तक हमने इसके बारे में थोड़ा बहुत discussion कर लिया लेकिन इसके अंदर भी कुछ और points बाकी हैं जो आपको समझने जरूरी है तो यहाँ पर क्या बोला गया है anticipatory beach of contract occurs when a party before the time for performances due announce that he is not going to perform the contract तो वही बात बोली है जो अभी तक हम पढ़के आचुके हैं कि जब कभी भी कोई party performance due होने से पहले ही announce कर देती है बता देती है सामने वाली party को कि वो अपनी performance को perform नहीं कर पाएगी तो यह तो हमने देख लिया था यह हमारा anticipatory beach of contract है अब यहां पर हमारे पास एक और नया point आता है एक और नए तरीके का anticipatory beach of contract आता है तो beach में और लिखावा है और का मतलब क्या है कि या तो उपर वाली condition पूरी हो जाए या फिर नीचे वाली condition पूरी हो जाए दोनों में से कोई भी condition पूरी होती है तो उस case में आपका contract anticipatory beach of contract कहलाएगा तो simple सी बात है या तो ये या तो वो तो second point क्या कह रहा है when a party by its own act disable himself from performing the contract तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि अगर कोई party खुद से कोई ऐसा act कर दे खुद से कोई ऐसा काम कर दे जिससे वो disable हो जाए वो खुद को disable कर रही है from performing the contract तो क्या मतलब है इसका अब इसको example से समझेंगे उससे बहले यहाँ पर देखो anticipatory beach of contract may be express or implied anticipatory beach of contract हमारा express भी हो सकता है implied भी हो सकता है ये तो हम पूरे contract राट के अंदर देखते वही आ रहे है कि हमारा contract अगर मैं एक्सप्रेस की बात करूँ तो express का मतलब हो गया word से express करना और word से तो oral भी हो सकता है और return भी हो सकता है वही अगर मैं implied की बात करूँ तो party ने कुछ ऐसा काम करा कुछ ऐसा conduct करा जिससे हमारा contract breach हो रहा है तो anticipatory breach हमारा express भी हो सकता है मैंने आपको क्या बोला express का मतलब हो गया कि party ने सामने से खुड़ी बता दिया words के through बता दिया चाहे वो oral हो चाहे return हो कि मैं इस performance को perform नहीं कर सकता वही अगर मैं implied की बात करूँ तो implied के case में क्या होता है party कुछ ऐसा act करेगी कुछ ऐसा conduct करेगी जिससे party खुद को disable कर रही है from performing the contract तो जो second point है वो हमारा implied वाला है जबकि जो हमारा first point है वो हमारा express वाला है इन दोनों को ये example से समझते है तब अच्छे से बात समझ में आएगी example है हमारे सामने A contract with B on 25th October to supply 10,000 bags of rice of 50 kg at a rate of rupees 1500 per bag on 38 December तो यहां पर A और B दो party है दोनों के बीच आपस में contract हो रहा है 25 October को जिसमें A B को कह रहा है कि मैं तुम्हें 10,000 bags of rice supply करूँआ एक bag 50 kg का है और एक bag का price है 1500 और supply की date क्या है 30 December तो 30 December को supply करा जाएगा जबकि contract कब करा गया है 25 October को तो हम 30 December को due date बोल सकते हैं क्योंकि performance की date ही है इसी दिन performance करनी है अब जगो यहां पर क्या हो रहा है On 1st November A inform B that he will not able to supply the rice तो एक November को A ने B को inform करा और बोला कि मैं तुम्हें rice supply नहीं कर पाऊंगा A ने जो है due date से पहले ही एक November को B को बोल दिया B को announce कर दिया कि मैं अब यह performance परफॉर्म नहीं कर पाऊंगा तो यह हमारा पहला case बनता है यहां पर A ने जो है anticipatory breach कर दिया और यह express वाला anticipatory breach है उपर देखो साफ साफ पहले point पर बोल दिया गया था When a party before the time for performance is due announce that that he is not going to perform the contract यहां पर due date आने से पहले पहले party साफ साफ announce कर रही है कि वो अब performance को perform नहीं कर पाएगी यही बात यहां पर हमारा यह example भी गह रहा है तो समझ में आगी आपको बात अब ज़रा एक बार implied breach of contract को भी जेख लेते हैं तो हमारा अगला example है A agrees to sell his white horse to B for Rs. 50,000 but he sells this horse to C on 1st August 2016 तो यहां पर A ने B के साथ एक contract कर लिया कि 10 अगस को A, B को अपना white horse बेचेगा लेकिन 10 अगस आने से पहले पहले एक अगस को A ने उसी white horse को C को बेच दिया तो यहां पर horse किस के पास चला गया? C के पास तो अब मुझे ही बताओ कि जब 1 अगस को horse A ने C को बेच दिया तो अब इस case में क्या A 10 अगस को यही same horse B को बेच पाएगा? बिल्कुल नहीं C को पहले ही बेच दिया तो B को कैसे बेचेगा? तो यहां पर क्या हुआ? यहां पर A ने B के साथ एक contract करा लेकिन contract due date आने से पहले पहले A ने अपने आपको disable कर दिया from performing the contract A ने कुछ ऐसा काम कर दिया, कुछ ऐसा conduct कर दिया कि अब वो B के साथ करे वे contract को perform करी नहीं सकता A ने अपने आपको disable कर दिया from performing the contract तो समझ में आ रही है अपको बात? आप जड़ा एक बार इसका effect भी देख लेते हैं जिस तरीके से हमने actual beach of contract के अंदर उसका effect देखा था, section 55 से उसको link करा था उसी तरीके से यहाँ पर anticipatory beach of contract को भी हम link करेंगे section 39 से, section 39 हमें anticipatory beach of contract का effect बता रहा है कि अगर आपका contract anticipatory beach हो गया तो उसके बाद अब parties क्या क्या काम करेंगी किस तरीके से parties damages claim करेंगी तो देखो मैंने आपको starting में ही बता जिया था कि जब भी anticipatory beach of contract होता है तो उस case में agree party के बास दो option बसते हैं पहला option या तो agree party immediately contract को resign कर दे और उसी समय पर without waiting the due date of performance defalter party के उपर case file करके उससे damages claim कर ले तो एक तो option यह हो गया अब अगर मैं दूसरा option की बात करूँ तो agree party के पास दूसरा option क्या होता है कि अगर anticipatory beach of contract होगा है तो उस case में agree party immediately contract को resign नहीं करती बलकि इंतजार करती है wait करती है till the due date of performance कि हो सकता है due date पर सामने वाली party अपने performance को पूरा कर दे उसका इरादा बदल जाए तो इस चीज का wait करती है हमारी agree party तो agree party due date तक इंतजार करेगी लेकिन अगर due date पर भी सामने वाली party ने अपनी performance को perform नहीं करा तो फिर उस case में agree party due date पर defalter party के against case file करके उससे damages claim कर लेगी तो हमारा पास यहां पर anticipatory breach of contract के दो effect आ गए यह दोनों effect हम देख चुके हैं तो हम मैं आपको बता दूँ यहां पर हमारा section number 39 है यह इनी दोनों effect की बात करता है जो section 39 है वो यहां पर यही बात कर रहा है बस बोलने का तरीका अलग है तो एक बार पड़ा पड़ा इसको देख लेते हैं when a party to a contract has refused to perform और disable himself from performing his promise in its entirely तो वही सेम बात जो उपर हम दो point देखकर आए वे पहला हमारा express और दूसरा हमारा implied party या तो refuse करेगी expressly या फिर disable करेगी खुद को from performing his promise तो breach of contract express से भी हो सकता है और implied से भी हो सकता है तो वही बात यहाँ पर बोली है बस एक बात यहाँ पर ध्यान से देखो यहाँ पर लिखावा है डो अप्शन आएंगे कौन से दो अप्शन थे पैला अप्शन था कि प्रॉमिसी जो है इमिजेटली contract को एंड़ कर सकता है तो इमिजेटली वाली बात यहाँ पर लिखी हुए दप्रॉमिसी में में का मतलब है प्रॉमिसी के पास option है कि प्रॉमिसी चाहे तो put and end the contract PRPP चा है यहां पर unless he has signified signified का मतलब express करना ही होता है तो express कैसे करते हैं by word और conduct तो यहां पर क्या बोला गया है unless he has signified unless का मतलब तो हम कई बार देखकर आ चुके यह तो आपको पता होना चीए unless का मतलब जब तक की नहीं तो अभी अनलेस को छोड़ो उसके आगे पड़ो क्या लिखावा है he has signified by word और conduct he का मतलब है यहाँ पर प्रॉमिसी प्रॉमिसी signified करेगा प्रॉमिसी express करेगा अपने word से अपने conduct से क्या express करेगा his acquiescence in its continuous acquiescence का मतलब होता है consent तो यहाँ पर प्रॉमिसी जो है express करेगा अपनी consent किस चीछ को लेकर consent देनी है continuous को लेकर consent देनी है continuous का मतलब हो गया कि प्रॉमिसी जो है contract को continue रखना चाहता है contract due date से पहले भीच हो चुका है लेकिन promise को alive रखना चाहता है continue रखना जाता है और वह उस continuous की consent दे रहा उसने अपनी मंजूरी दे दी contract को alive रखने की तो इसका मतलब है कि उपर वाली बात अब मानी नहीं जाएगी उपर क्या रिखाव है कि प्रॉमिसी अपने contract को end कर सकता है इमिजेटली तो या तो प्रॉमिसी अपने contract को प्रॉमिसी अपने contract को खतम कर सके तो यहां पर बात उसी तो option की ओरी है पहला option बोलता है कि contract को immediately end कर दो दूसरा option बोलता है कि अगर एक बार second option select कर दिया contract को continue करने के लिए अपनी consent दे दी तो उसके बाद आप दुबारा पहले option पे नहीं जा सकते इसको हम एक example से देखेंगे तब जाके बात अच्छे से समझ में आईगी और मैं आपको बात बता दू section number 39 हम कहले भी पढ़ चुके हैं मैंने आपको chapter number 10 performance of contract के अंदर यह वाला section पढ़ाया वा है तो यहाँ पर एक बार इसका example देख लेते हैं A who is a singer enter into a contract with B the manager of a theater तो यहाँ पर दो parties है A और B A एक female singer है A के साथ contract कर रहा है B B कौन है theater का manager है तो यहाँ पर A और B के बीच एक contract हो रहा है जिसमें A B के theater में आके गाना गाएगी हाथे में दो दिन और यह कर तक चलेगा अगले दो महीं तक two nights in every week during the next two months तो यहाँ पर इन दोनों के बीच contract हो गया B agrees to pay her rupees handed for each performance तो B जो है A को हर performance का तौर पर देगा और 6th night A willfully absent herself from the theater तो यहाँ पर क्या हुआ 5 nights तक तो सब कुछ सही चला A आई और A ने गाना गाया B ने A को तौर पर दिये A चली गई तो 5 nights तक सब कुछ ठीक था लेकिन 6th night में क्या हुआ कि A performance करने आई नहीं ए जो है willfully absent Willfully का मतलब क्या होता है जान पूच कर absent हो गई कोई ऐसा valid reason नहीं था A के absent होने का लेकिन एक जान पूच कर absent हो गई तो यहाँ पर A ने अपनी performance को perform नहीं करा A ने अपनी performance को breach करा है तो इस case में performance breach होते ही B के पास liberty आ गई B के पास right आ गया कि वो चाहे तो इस contract को खतम कर सकत है B is at the liberty to put an end to the contract तो समझ में आ रही है बात अब देगो यहाँ पर मैं इस example के अंदर कुछ और नहीं बाते लाता हूँ तब जाके और अच्छे से समझ में आएगा यही same example है इसके अंदर थोड़ी और आगे बात करते है on 6th night तक हो गया था on 6th night A willful absent hassle A जान पूच कर absent हो अब यहाँ पर आगे क्या होता है with the ascent of B A sinks on the 7th night यहाँ पर क्या हुआ कि A 6th night को तो आई नहीं लेकिन A 7th night में आ गई और आके गाना गाने लगए और यहाँ पर B ने भी उसे रोका नहीं तो अगर B ने उसे नहीं रोका तो इसका मतब साफ है B ने अपनी consent दे दी कि A जो contract and cannot now put an end to it जैसे ही B ने continuous के लिए consent दी वैसे ही B के पास contract को end करने का write खतम हो गया अब यहाँ पर B क्या कर सकता है B ज्यादा से ज्यादा A से 6th night के अपने नुक्सान का compensation क्लेम कर सकता है तो समझ में आगी बात example समझ में आ गया उपर वाला example हमारे पहले option पे था जबकि नी बता हूं कि जो हमारा section 39 है यह और जो ही हमारा example है यह दोनों आपस में match करी नहीं दे तो मैच नहीं कर रहे तो मैंने समझा कैसे दिया तो ध्यान से देखो section 39 के अंदर एक word लिखा हुआ है जो कि है entirely entirely का मतब हो था 100% प्रॉमिसर जब 100% performance को refuse करेगा या फिर 100% disable करेगा तो यह example हमारे section 39 का कैसे हो सकता है तो विल्कुत सही बात है section 39 का यह example नहीं हो सकता लेकिन आपको ज्यादातर books के अंदर यह 99% books के अंदर आपको यह example मिलेगा section 39 को लेकर तो books के अंदर दे रखा है तो मेरा काम था आपको पढ़ाना लेकिन law की जो practical बात है वो मैं आपको बता रहा हूं कि practical life में क्या हो सकता है यहाँ पर हमारा section 39 इस example के उपर नहीं लगने वाला जूकि section 39 entirely की बात करता है तो अगर यह example नहीं लगेगा section 39 के उपर कौन सा example लगेगा तो देखो अगर हम इसी example को थोड़ा सा change कर लेते तो यह example हमारा section 39 के लग जाएगा मालो A और B के बीच यहीं गाने वाला contract हुआ लेकिन A जो है एक भी दिन गाना गाने नहीं आई A ने due date से पहले ही मना कर दिया यानि first night से पहले ही मना कर दिया कि मैं performance परफॉर्म नहीं कर सकती तो इसका मतलब है कि यहाँ पर anticipatory भीच हुआ है A ने due date से पहले मना करा है और 100% performance के भी एक option को select कर सकता है तो समझ में आ रही है बात तो section 39 के अंदर entirely word का ध्यान रखना है लेकिन exam के अगर मैं बात करूँ तो exam के अंदर अगर यह example आपको देखने को मिलता है तो इसके उपर आप section 39 ही लगा होगी यह example बार बार पूचा जाता है और examiner भी इसके उपर section 39 ही वह भी बुक से देखके इसको check कर देता है तो समझ में आप भी बात तो यह हमारा section 39 complete हो गया और साथ के साथ हमने अपने anticipatory बीच वाले point को भी समझ लिगा